सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्याम, हर हर महादेव। आठ मार्च महाशिवरात्रि, संतान प्राप्ति का सबसे अचूक उपाय जो आप करेंगे और आपको निश्चित रूप से संतान की प्राप्ति होगी। ये उपाय उन सभी माताओं बहनों के लिए है जिनके रजस्वला धर्म बंद है या आ रहा है। सभी के लिए है उपाय, किसी एक के लिए नहीं है कि जिनका रजस्वला धर्म है वो बंद है उनके लिए नहीं है, या फिर जिनका रजस्वला धर्म चालू है उनके लिए नहीं है, सभी के लिए है। आठ मार्च महाशिवरात्रि ये दिन महाशिवरात्रि का है, भगवान शिव और पार्वती का है। यदि आप इस दिन जड़ बाँध लेते हैं, मान लेते हैं कि आपका रजस्वला धर्म आगे पीछे है, यानी कि आने वाला है या नहीं आया है, आप ये जड़ को बाँध लीजिए। यदि जिनके नहीं आता है, दो तीन साल से बंद है, वो भी भगवान शंकर का नाम लेकर इस जड़ को महाशिवरात्रि के दिन अवश्य ही बांधे। यदि आपने ये उपाय कर लिया तो तीन महीने के अंदर अंदर आप निश्चित रूप से गर्भवती होगी, लेकिन विश्वास आपका होना चाहिए। ये उपाय इसलिए आज अपलोड कर रहे हैं हम ताकि आप इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें। यदि आप इस वीडियो को शेयर नहीं करेंगे तो महादेव इस बात से नाराज़ हो जाएँगे। वो क्यों होंगे? क्योंकि आपके पास में मौका था उस माता बहन तक इस वीडियो को पहुंचाने का जिसको संतान प्राप्त नहीं है, और महादेव जानते थे कि आप ये वीडियो देख रहे हैं और देखने के बाद भी आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया, वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो महादेव सोचेंगे जब ये दूसरों की मदद नहीं करना चाहता या चाहती तो मैं इसकी मदद क्यों करूं, इसका उपाय सफल क्यों कराऊं। तो यदि आप ये वीडियो देख रहे हैं तो देखकर इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के पास में शेयर करें, क्योंकि जिन माताओं तक अभी तक ये वीडियो नहीं पहुंचा और जिनको जानकारी नहीं है कि safed aakde ki jad भी कुछ होती है जिसको बांधने से संतान की प्राप्ति होती है। तुमरुकेश्वर महादेव भी एक महादेव होते हैं जिनका उपाय करने से संतान प्राप्ति होती है। अवधूतेश्वर महादेव भी एक उप महादेव है जो पीपल का पत्ता दूध में उबालकर पीने से संतान की प्राप्ति करवाते हैं। ये सभी उपाय भगवान शंकर के, भगवान भोलेनाथ के हैं। इस उपाय में हमने आपको ये पूरा उपाय जड़ निकाल कर, जड़ का इस्तेमाल करके और उसके बाद में उस पूरी जड़ को उपाय के साथ में बांधना किस प्रकार है बताया है। वीडियो शेयर करना आपके ऊपर है, नहीं करा तो महादेव आपसे नाराज होंगे कि मौका था इसके पास में पुण्य कमाने का, किसी माता बहन की झोली में संतान प्राप्त करवाने का। क्योंकि मान लीजिए आपने ये वीडियो शेयर करा और शेयर करने के बाद में महाशिवरात्रि से पहले पहले उन माताओं तक ये वीडियो पहुंच गया जिनको बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी तो ये आपके लिए पुण्य की बात है। और यदि कोई गलती आपसे होगी भी तो महादेव इस बात से प्रसन्न रहेंगे कि कम से कम आपने इस वीडियो को शेयर करके उन लोगों तक भेज दिया, तो जो आपकी गलती होगी उस गलती को भी महादेव इग्नोर कर देंगे। साथ ही साथ मैं प्रसन्न होकर तीन महीने के अंदर अंदर आपकी गोद अवश्य ही भरेंगे। तो इसलिए वीडियो को शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है। महाशिवरात्रि से पहले पहले ये वीडियो उन सभी माताओं तक पहुंच जाए जिन माताओं को इस वीडियो की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। जो भी माता अभी तक संतान प्राप्त नहीं कर पाई, मेरा यही लक्ष्य है कि ये वीडियो उस प्रत्येक माता तक पहुंच जाए जो अभी तक संतान की प्राप्ति नहीं कर पाई है और जिनको संतान प्राप्त नहीं हुई है। तो अब उपाय कैसे करना है, जड़ कैसे निकालना है, तुम रुकेश्वर महादेव आप सभी माताओं को संतान की प्राप्ति कराए। अवधूतेश्वर महादेव आप सभी को संतान की प्राप्ति कराए। मेरी बाबा से यही कामना है कि महादेव उन सभी माताओं की झोली भर दे जो माताएं कभी ना कभी समाज में ताने सुन रही है, कहीं ना किसी पार्टी फंक्शन में ताने सुन रही है कि तेरे अभी तक बच्चा नहीं हुआ क्या, तुझे अभी तक संतान प्राप्त नहीं हुई। तो माताओं बहनों को संतान की प्राप्ति कराए तुम रुकेश्वर महादेव, अवधूतेश्वर महादेव। मेरी बाबा से यही प्रार्थना है। वीडियो शेयर करना आपके ऊपर है, अब आप इसको कितना शेयर करते हैं महादेव उसी बात से प्रसन्न होंगे। तो चलिए अब देखते हैं आपको कि उपाय कैसे करना है। तो अब हम आ गए हैं safed aakde ki jad को जमीन से निकालने वाले स्थान पर। safed aakde ki jad को हम निकाल रहे हैं। ये दो प्रकार के वृक्ष होते हैं, एक सफ़ेद आंकड़ा और एक गुलाबी कलर का या पर्पल कलर का आंकड़ा। हमने safed aakde ki jad को निकाला है। थोड़ी सी जड़ को हम तोड़कर वापस इस वृक्ष को उसी ज़मीन में लगा देंगे। अब आप सोचेंगे या बोलेंगे वीडियो में कि भैया ये तो छोटा सा वृक्ष लग रहा है, आप तो बोलते हो कि अपनी हाइट के बराबर का वृक्ष लेना है। तो उस बात के लिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि ये जो वृक्ष है ये पहले टूट चुका था। ये वृक्ष हमारी ही हाइट का बराबर था, बराबर का था। जब ये टूट गया, ये फिर से फूटा है, तो ये वृक्ष हमारी ही हाइट का बराबर का था और जड़ भी इसकी लंबी थी। फिर मैंने गड्ढे को खोदा अच्छे से और जड़ का एक छोटा सा टुकड़ा निकाल लिया। इसके बाद में मैंने इस वृक्ष को वापस उसी ज़मीन में लगा दिया। अब हम आ चुके हैं मंदिर के अंदर, जहाँ पे हमारे पास में लाल कलर का धागा है, safed aakde ki jad, जिसको मैंने धो लिया था, और साथ में एक पीपल का पत्ता भी लेकर आए हैं। safed aakde ki jad को धो लिया और एक पीपल का पत्ता लेकर आ गए शिव मंदिर के अंदर। अब हम ये उपाय करेंगे। पीपल का पत्ता बाद में हमको समर्पित करना है, पहले safed aakde ki jad को लेना है।
ये तीनों वस्तुएं मैंने महादेव के सम्मुख में रख दी, बाबा से प्रार्थना करी, बाबा मैं ये उपाय करके बता रहा हूँ सभी को, सभी ये उपाय करें और जो जो माताओं बहनों को संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है वो सभी माताएं बहनें संतान की प्राप्ति करें। आपको जड़ को अपने हाथ में पकड़ लेना है। पति और पत्नी दोनों शिव मंदिर में जाएं और जड़ को पकड़ें और इस प्रकार से आपको भगवान तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेते हुए इस जड़ को भगवान शंकर के शिवलिंग पे से घुमाना है। कुल 21 बार आपको इस जड़ को घुमाना है और प्रत्येक बार तुमरुकेश्वर महादेव का नाम लेना है। पति और पत्नी दोनों जड़ निकालने जाए। यदि ऐसा होता है, मान लीजिए कि जो पत्नी है उनके हस्बैंड किसी कारणवश यदि नौकरी करते हैं, नहीं आ सकते, जा नहीं सकते, तो ये बात महादेव स्वयं भी जानते हैं। आप बाबा से प्रार्थना कीजिए, बोलिए हे भोलेनाथ, आप तो सर्वज्ञ हो, सर्वज्ञाता हो, सब कुछ जानते हो। उसके बाद में बाबा से विनती करके बोलिए, मेरे पति अभी नहीं आ सकते उपाय करने के लिए, मैं स्वयं आई हूँ बाबा उपाय करने, मुझ पर विनती करो बाबा। और भगवान शंकर को ये जड़ स्पर्श कराना जब आप पूरा उपाय कर ले, यानी 21 बार घुमा ले। उसके बाद में आपको एक पीपल का पत्ता समर्पित करना है भगवान अवधूतेश्वर महादेव के नाम से। पीपल का पत्ता समर्पित कर देना है भगवान अवधूतेश्वर महादेव के नाम से। 5 से 10 मिनट जब ये पीपल का पत्ता समर्पित रहे, उसके बाद में आपको इस पीपल के पत्ते को उठा लेना है। गाय के दूध में पीपल के पत्ते को उबालना है और पीपल के पत्ते को गाय के दूध में उबालने के बाद में उस पीपल के पत्ते को निकालकर किसी भी वृक्ष के नीचे रख देना है। गाय का दूध पति और पत्नी को दोनों को रात्रि को सोते समय पीना है और उसके बाद में आप संतान के लिए प्रयास कर सकते हैं, क्योंकि केवल जड़ बांधने से संतान नहीं होगी, इस बात की जानकारी आपको भी है। 3 या 4 बार आपको जो धागा है, लाल धागा है, वो जड़ के अंदर, जड़ आपकी कमर, कमर के बराबर का धागा लेना है और 3 या 4 बार उसको नाप लेना है। फिर जड़ में इस प्रकार से बांधना है और बांध कर जड़ को आपकी कमर में बांध लेना है। 3 या 4 बार धागा इसलिए बोल रहे हैं हम क्योंकि एक बार आप धागा लेंगे और वो धागा टूट सकता है, जड़ टूट कर गिर सकती है। तो इस प्रकार से आपको जड़ को बांध लेना है। 3 महीने तक इस जड़ को आपको करना है संतान की प्राप्ति के लिए। जब आप जड़ को बांध ले, उसके बाद में घर आ जाएं, पीपल के पत्ता प्रतिदिन समर्पित करें शिवलिंग पर अवधूतेश्वर महादेव के नाम से। उस पत्ते के दूध को प्रतिदिन पिए। यदि पति ना पिए तो थोड़ा सा दूध, चिन्ना सा दूध उन्हें अवश्य पिलाए। बाबा की कृपा आप दोनों के ऊपर अवश्य ही होगी। और जो बात मैंने आपको बताई थी कि यदि पति नहीं आ सकते, भोलेनाथ आप सर्वज्ञ हो, आप सब कुछ जानते हो, मैं स्वयं ये उपाय करने आई हूँ, बाबा मुझ पर कृपा करना। अब यदि कुछ माताएं बहनें ऐसी हो जिनका सेवेंथ डे यानी कि सातवां दिन रजस्वला धर्म का, वो शिवरात्रि के आसपास ही है या शिवरात्रि वाले दिन ही है, तो आप उस दिन जड़ बांध लीजिए। और नहीं है, जिन माताओं बहनों का रजस्वला धर्म बंद है, वो फिर महाशिवरात्रि के दिन इस जड़ को बांध लीजिए, बाबा आपके ऊपर कृपा अवश्य ही अवश्य करेगा। अब इस उपाय के साथ में आपको दो या तीन उपाय अवश्य करने हैं। यदि आप पशुपतिनाथ जी का व्रत कर सकते हैं तो ज़रूर से पशुपतिनाथ जी का व्रत कीजिए, नहीं कर सकते तो कोई बात नहीं, लेकिन प्रतिदिन भगवान शंकर के शिवलिंग के ऊपर तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से जल अवश्य ही समर्पित करें। तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से और उस जल का आचमन करें। साथ में एक बेलपत्र यही तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करें और उस बेलपत्र को भगवान शंकर के शिवलिंग के सम्मुख में बैठकर खा लीजिए। यदि ऐसा हो सकता है कि आपके पति भी बेलपत्र खाना चाहे तो दो बेलपत्र समर्पित कीजिए भगवान तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से और एक बेलपत्र पत्नी खा लीजिए, एक बेलपत्र पति खा लीजिए। बाबा की कृपा आपके ऊपर अवश्य ही अवश्य होगी। तो आप समझ गए, पशुपति व्रत कर सकते हैं तो कर लीजिए, नहीं कर सकते तो तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से जल, तुमरुकेश्वर महादेव के नाम से बेलपत्र समर्पित करें। बाबा आपकी झोली अवश्य ही भरेगा, महादेव आपके ऊपर कृपा अवश्य ही करेगा। वीडियो जल्दी अपलोड करने का, जल्दी अपलोड करने का कारण केवल एक ही है कि ये वीडियो उन सभी माताओं तक पहुंच जाए जिनको संतान प्राप्ति नहीं है, समाज के ताने किसी न किसी कारण से सुन ही रही है और कभी न कभी उनको रोना आ जाता है। इस बात का दुख होता है कि उनकी गर्भ में संतान नहीं है, उनकी गोदी में बच्चा नहीं है, वो अभी तक माँ नहीं बन पाई। केवल और केवल आपको ही इस वीडियो को शेयर करना होगा। जो जो वीडियो देखे अधिक से अधिक वीडियो शेयर कर दे। सभी भक्तों को श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। हर हर महादेव।